Hello friends, welcome to my channel. आज हम science NCERT के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कुल मूल मात्रकों की संख्या होती है सात। बार किस राशि का मात्रक है? वायुमंडलीय दाब का। दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई है पारसेक। समुद्र की गहराई को मापने में प्रयुक्त होता है फैदम। ध्वनि को मापा जाता है डेसिबल में। हर्ट्ज किस राशि का मात्रक है? आवृत्ति। डॉब्सन किसकी इकाई है? ओजोन परत की। विद्युत प्रतिरोध की इकाई क्या है? ओम। कार्य व ऊर्जा का मात्रक है जूल। मानव शरीर का सामान्य तापमान होता है 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊष्मा का मात्रक होता है जूल, किलोजूल, कैलोरी। बल का मात्रक है न्यूटन। लेंस की क्षमता का मात्रक है डायोप्टर। भूकंप की तीव्रता मापी जाती है रिएक्टर पैमाने पर। भौतिकी के पिता किसको कहते हैं? न्यूटन को। वेग परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं? त्वरण। घड़ी के सुई की गति होती है आवर्त गति। दूध से मक्खन निकालने की मशीन कार्य करती है अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी तल से पलायन वेग का मान है ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड। जी का मान सर्वाधिक होता है ध्रुवों पर। चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार पृथ्वी की अपेक्षा होगा एक बटा छह गुना। किसी तत्व का सबसे छोटा कण होता है अणु, मॉलिक्यूल। परमाणु की खोज की थी जॉन डाल्टन ने। पॉजिट्रॉन होता है धनावेशित इलेक्ट्रॉन। आवर्त सारणी का जनक माना जाता है मेंडलीव को। आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्त की संख्या होती है सात। सबसे हल्की अक्रिय गैस है हीलियम। आधुनिक आवर्त सारणी का सबसे हल्का धातु है लिथियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे ज्यादा पाए जाने वाला अक्रिय गैस होता है आर्गन। काला अधातु किस तत्व को कहते हैं? ग्रेफाइट को। किस गैस का ऊष्मीय मान सर्वाधिक होता है? हाइड्रोजन। मानव शरीर में कौन सा तत्व सर्वाधिक पाया जाता है? ऑक्सीजन। पृथ्वी पर सबसे ज्यादा पाया जाने वाला धातु है एल्यूमिनियम। सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन बंधता होती है क्लोरीन में। जब एक ही तत्व के दो परमाणु परस्पर संयोग करते हैं तो उनके बीच बंधन की प्रकृति होगी अध्रुवीय सहसंयोजक। विद्युत ऋणात्मक तत्वों से संयोग करने की क्रिया को कहते हैं ऑक्सीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीएच का निर्धारण किया जाता है सोरेनसन के द्वारा। श्वसन किस प्रकार की क्रिया है? मंद दहन।
जंक लगने से लोहे के भार पर क्या प्रभाव पड़ता है? उसका भार बढ़ जाता है। कैंसर रोग के इलाज के लिए उपयोग होता है कोबाल्ट के समस्थानिक का। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका होती है न्यूरॉन। सबसे बड़ी कोशिका होती है शुतुरमुर्ग के अंडे की। पौधों की भित्ति किसकी बनी होती है? सेलुलोज की। कोशिका भित्ति का क्या कार्य है? जीवाणु और कवक में कोशिका द्रव व जीव द्रव को बाहरी आघात से रक्षा करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीव द्रव का नामकरण किया था पुरकिंजे ने। कोशिका के अध्ययन को कहते हैं साइटोलॉजी। पत्तियों का रंग पीला होता है कैरोटीन के निर्माण के कारण। मनुष्यों में गुणसूत्रों की संख्या होती है तेईस जोड़े। उत्परिवर्तन के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था ह्यूगो डिव्रीज ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वप्रथम प्रयोगशाला में जीन का संश्लेषण करने वाले वैज्ञानिक थे डॉक्टर हरगोविंद खुराना। प्रकाश संश्लेषण की दर सर्वाधिक होती है लाल प्रकाश में। दलहन की जड़ों को नष्ट करने वाले जीवाणु हैं राइजोबियम। मृदा अपरदन रोकने में सहायता प्रदान करता है ब्रायोफाइटा। दूध से दही बनाने में सहायक होता है लैक्टोबैसिलस। लास्ट क्वेश्चन, दूध के पाश्चुराइजेशन की खोज की थी लुईस पाश्चर ने। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।